दोस्तों, Indian renewable energy development agency यानी ireda की बात करें तो बहुत दिन के बाद फ्राइडे को हमने ज़बरदस्त तेज़ी देखी है। अब इसके पीछे जो रीज़न है उसको समझेंगे इस वीडियो के माध्यम से। जिस तरह से इस सेक्टर को लेकर बहुत सारी पॉजिटिव बातें निकल के आ रही है और जैसे कि अब बजट भी आने वाला है हमारा, और उस बजट में ग्रीन एनर्जी सेक्टर को लेकर सरकार कुछ बड़े अनाउंसमेंट कर सकती है। इसकी वजह से बजट के पहले इस स्टॉक के अंदर तेजी बननी शुरू हुई है, क्योंकि आपको पता ही होगा IREDA 100% green energy sector को फाइनेंस प्रोवाइड करने वाली कंपनी है इंडिया की। ये इकलौती एक पावर फाइनेंस कंपनी है और आप देख सकते हो कि इसका बिजनेस काफ़ी शानदार है। ये एक एनबीएफसी है और इसकी जो प्राइस है वो तो आप समझ ही सकते हो काफ़ी शानदार बढ़ी है। लिस्टिंग के बाद इसने लोगों को मालामाल कर दिया। 32 का आईपीओ था, लेकिन क्या इस लेवल पे स्टॉक प्रॉफिट बुक करके निकलने लायक है या फिर यहाँ पे एक फ्रेश एंट्री का मौका बनता है? तो इस वीडियो के माध्यम से ireda को अच्छे से समझेंगे, फंडामेंटली कंपनी कितनी मजबूत है और जो लेटेस्ट अपडेट है उसका क्या इशारा है। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक share जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले फ्राइडे के कारोबार की बात कर लेते हैं। स्टॉक की शुरुआत हुई पॉजिटिव 104 पर, क्लोजिंग थी 103 के आसपास गुरुवार की। इंट्राडे में 112 का ज़बरदस्त हाई बना, यानी एक बहुत बड़ा अप मूव देखने को मिला एक ही दिन में। लो है वो 103 का है, यानी गिरावट नहीं हुई, फ्लैट तक गया स्टॉक, लेकिन वहां से एक शानदार जंप देखने को मिला। अंत में 109 के आसपास क्लोजिंग रही, जहाँ पे 5.95% की ज़बरदस्त तेज़ी देखने को मिली। तो काफ़ी दिनों से जो लोगों का इंतजार था वो खत्म हुआ, एक अच्छी हमने तेज़ी देखी है। अब आप ये देख ही सकते हो कि 8 जनवरी को स्टॉक 103 के आसपास था, जहाँ पे 1.1% की गिरावट हुई। 9 जनवरी को स्टॉक 103 के आसपास ही रहा, जहाँ पे 0.6% की फिर से गिरावट हुई। और 10 जनवरी को स्टॉक 102 के आसपास है, जहाँ पे 0.5% की गिरावट हुई। अब ये देख सकते हो कि पिछले तीन ट्रेडिंग सेशन में लगातार गिरावट हो रही थी। अच्छी बात यह थी कि 100 के स्तर को इसने पकड़ के रखा होता, जब तक थ्री डिजिट में है तो आप समझ सकते हो कि मजबूती बनी हुई है। और इसका नतीजा भी देखने को मिला कि 11 जनवरी को हमने पॉजिटिव क्लोजिंग देखी है 103 के आसपास, जहाँ पे 0.6% की तेजी बनी। और 12 जनवरी को फ्राइडे के दिन कमाल ही कर दिया, स्टॉक सीधा 110 को क्रॉस किया 7.1% की शानदार तेजी के साथ। तो आप देख ही सकते हो कि ज़बरदस्त तेजी देखने को मिली और स्टॉक ने काफ़ी अच्छा प्रदर्शन किया है। इंट्राडे का लो 103 का है, लेकिन जो हाई है वो 112 का है और एक ही दिन में 9 रुपये का बड़ा जंप देखने को मिला। और ऐसा ही जंप फिर से लगे तो ये जो अपनी पुरानी हाई है उसको टच कर सकता है, क्योंकि 32 इसका लो है जब आईपीओ कंपनी ने दिया 32 में, 123 का इसने फ्रेश हाई बनाया अपना आईपीओ लिस्टिंग के बाद। तो बिल्कुल देख सकते हो कि उस लेवल को क्रॉस कर सकता है और फिर फ्रेश तेजी के साथ आगे बढ़ सकता है। काफ़ी दिनों के बाद वॉल्यूम में ज़बरदस्त जंप देखने को मिल रहा है। पिछले एक महीने पहले इसका 7 करोड़ का वॉल्यूम था, 2 करोड़ की डीलर उठाई गई थी।
वन वीक पहले फोर करोड़ का वॉल्यूम हुआ था, वन करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी और गुरुवार को वॉल्यूम काफ़ी कम था, टू करोड़ का ही वॉल्यूम हुआ और मात्र नाइन्टी फोर लाख की डिलीवरी बेस काम हुआ। लेकिन आप देख सकते हो कि फ्राइडे को पूरा सिनेरियो चेंज हुआ, सीधा वॉल्यूम टेन करोड़ पे पहुंच गया, पूरे महीने में सबसे शानदार वॉल्यूम और डिलीवरी का बेस काम भी सबसे शानदार हुआ फोर करोड़ के आसपास। तो ये जो ज़बरदस्त वॉल्यूम बढ़ा, इसके पीछे वजह है कि जो गुजरात ग्लोबल समिट हुआ है, वाइब्रेंट गुजरात, उसमें बहुत सारे डिसीजन लिए गए, यानी जो एमओयू साइन में उसमें पचास प्रतिशत का योगदान ग्रीन एनर्जी का है। इसका मतलब बहुत बड़ा निवेश आने वाला है। तो यहाँ पे आप देख ही सकते हो कि ये जो लेटेस्ट अपडेट है, अब एमओयू जो साइन हुए और ये जो वहाँ से जो खबर निकल के आ रही है कि करीब फिफ्टी परसेंट एमओयू तो सिर्फ ग्रीन एनर्जी सेक्टर से संबंधित कंपनियों के ही साइन हुए, यानी ये जो बड़ा इन्वेस्टमेंट आने वाला है, ये देख लो कि करीब 86.07 बिलियन डॉलर का जो निवेश आएगा अट्ठावन कंपनियां कर रही है, उसमें सबसे बड़ा योगदान ग्रीन एनर्जी सेक्टर का है। और ऐसे में इस कंपनी का रोल बढ़ेगा क्योंकि ये इकलौती कंपनी है जो पूरी तरह से ग्रीन एनर्जी सेक्टर को ही फंड प्रोवाइड करती है। तो ये वाइब्रेंट गुजरात जो 10 से लेकर 12 जनवरी तक गांधीनगर गुजरात में जो होने वाला था वो कंप्लीट हो चुका है और वहाँ से काफ़ी शानदार खबर निकल कर आई है कि आने वाले समय आत्मनिर्भर भारत के तहत देख सकते हो कि 2047 का एक विज़न पेश किया गया जिसमें बहुत सारा इन्वेस्टमेंट आने वाला है। इसमें देख सकते हो कि बहुत सारी कंट्रीज़ के जो हेड है और वहाँ के जो बिजनेसमैन है वो शामिल हुए थे और ये बहुत ही सक्सेस रहा है ग्लोबल समिट। तो करीब 50 ग्लोबल सीईओ इस सेमिनार का हिस्सा बने थे, जिसमें आप देखें तो काफ़ी बड़े-बड़े निवेश हुए, बहुत सारे एमओयू साइन हुए, करीब 58 कंपनीज ने इसमें हिस्सा लिया। और आप ये देख सकते हो कि ये जो वाइब्रेंट गुजरात है, यहाँ से ग्रीन एनर्जी सेक्टर को बहुत सारी पॉजिटिव संभावना मिली है। जो बड़ी अपडेट निकल के आ रही है कि मुकेश Ambani करीब 150 बिलियन डॉलर का निवेश करने जा रहे हैं गुजरात में और वो ग्रीन एनर्जी सेक्टर में बहुत ज़बरदस्त निवेश करेंगे। और आप देख सकते हो कि वो ग्रीन एनर्जी का निर्माण शुरू करेंगे, साथ में ग्रीन हाइड्रोजन का निर्माण भी होगा और काफ़ी बड़ा निवेश होने वाला है रिलायंस की तरफ से। तो ये समझ सकते हो कि रिलायंस इंडस्ट्रीज इसमें एक बड़ा योगदान देने वाली है और इसमें आप समझ सकते हो कि फंड की जरूरत तो उनको पड़ेगी। दूसरी तरफ जो इंडिया के बड़े बिजनेसमैन है गौतम Adani, वो भी यहाँ पे बहुत भारी निवेश करने जा रहे हैं। वो ग्रीन एनर्जी सेक्टर में अपना 2030 तक के लिए 45 गीगावाट का पोर्टफोलियो सेट कर चुके हैं, जिसमें उन्होंने कहा है कि वो बहुत सारा इन्वेस्टमेंट करने जा रहे हैं ग्रीन एनर्जी सेक्टर में, जिसमें ग्रीन हाइड्रोजन होगा, इसके अलावा सोलर पार्क होगा, बहुत सारे दूसरे और तरह के प्रोजेक्ट होंगे। तो ये देख सकते हो कि दो बड़े जो कॉर्पोरेट हाउस है इंडिया के, वो भारी भरकम ग्रीन एनर्जी सेक्टर में निवेश करने जा रहे हैं। दूसरी तरफ देखें तो लक्ष्मी मित्तल जो स्टील किंग कहलाए जाते हैं और आर्सेलर मित्तल कंपनी है इंग्लैंड की सबसे बड़ी, आप देखें तो वो भी अब देखें तो यहाँ पे निवेश करने जा रहे हैं ग्रीन हाइड्रोजन में और renewable energy के प्रोजेक्ट लगाने जा रहे हैं। तो स्टील के बाद अब वो इस सेक्टर में काफ़ी बड़ा निवेश करने जा रहे हैं। यानी इस वाइब्रेंट गुजरात के दौरान देखें तो ireda के लिए तो बहुत सारे मौके निकल कर आए। आप देख सकते हो कि चाहे ग्रीन हाइड्रोजन हो, ई मोबिलिटी हो, renewable energy हो, इस तरह से ऑटोमोटिव सेक्टर और ग्रीन एनर्जी सेक्टर के लिए तो बहुत सारा यहाँ पे निवेश की संभावना बनने लगी है।
बहुत सारे निवेश अलग-अलग और बहुत सारी कंपनियों की तरफ से अनाउंस किए गए, जिसमें आप देखें तो एनटीपीसी भी यहाँ पे काफ़ी बड़ा निवेश करने जा रही है, जो सरकारी कंपनी है। तो इसके लिए देख सकते हो कि एनटीपीसी ने एक एमओयू साइन किया है जीएसपीसी और जीपीपीएल के साथ में ग्रीन हाइड्रोजन के प्रोजेक्ट के लिए। और ये देख सकते हो कि आप इसकी जो थ्री ऑपरेशनल कैपेसिटी 3.4 गीगावाट है और 26 गीगावाट अभी पाइपलाइन में है और 7 गीगावाट के प्रोजेक्ट जो अभी अंडर कंस्ट्रक्शन है, अभी आने वाले समय वो पूरे होंगे इम्प्लीमेशन के लिए। तो देख सकते हो कि यह बहुत बड़े प्रोजेक्ट लगातार बहुत सारी कंपनियों की तरफ से इस सेक्टर के लिए संभावित अनाउंसमेंट हुए और आने वाले समय ये कंप्लीट भी होंगे। यानी ireda के लिए बहुत बड़ा रोल इस समय आपको आते समय दिखाई देगा। ireda अपने बिजनेस को तेज़ी से बढ़ा सकता है। ये पूरी तरह से सरकारी कंपनी है और सरकार इसको ग्रीन एनर्जी को प्रमोट करने के लिए इस कंपनी की शुरुआत की गई थी। अब यहाँ पे जो सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है कि ireda का जो लोन ग्रोथ है वो काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहा है। इसका जो सी ए जी आर है थर्टी टू परसेंट तक पहुँच सकता है फाइनेंशियल टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री से लेकर ट्वेंटी सिक्स तक। इसके पीछे वजह की जो renewable energy सेक्टर में जो डिमांड निकल रही है उसका फ़ायदा इसको मिलेगा, यानी इसका बिजनेस आपको बढ़ता हुआ दिखाई देगा। अब सबसे बड़ी बात है कि ireda अलग-अलग 10 सेक्टर में निवेश करता है, जिसमें सोलर, विंड, हाइड्रो, बायोमास, इसके अलावा को generation, EV waste to energy, ECC, इस तरह से जो अलग-अलग बहुत सारे जो सेक्टर के अंदर कंपनी बहुत सारा फंड प्रोवाइड करती है और इस वजह से ये वाकई में स्टॉक बड़ा मल्टीबैगर बनने को बिल्कुल तैयार है। अब यहाँ पे देख सकते हो कि मार्केट एक्सपर्ट कह रहे हैं कि शॉर्ट टर्म में ये 120 तक जा सकता है। 106 से 110 का एक आप रेजिस्टेंस देखें तो ये दोनों रेजिस्टेंस इसने इंट्राडे में ब्रेक किए थे फ्राइडे को, तो 120 का टारगेट जल्दी ही देखने को मिल सकता है। और इसके लिए जो सबसे बड़ा प्लस पॉइंट ये रहा कि नोमा की तरफ से जो एक जो जानकारी साझा की गई थी पहले कि ireda आने वाले समय स्मॉल कैप इंडेक्स में शामिल हो सकता है, लेकिन हुआ इसके उलट। जब निकल के आई जब रिपोर्ट तो ये बात समझ में आ गई कि ireda स्मॉल कैप में नहीं बल्कि मिड कैप के अंदर इंटर हो गया है। तो ये क्लियरली आप समझ सकते हो कि स्मॉल कैप में अगर आता तो इसका निवेश लिमिटेड आता है, लेकिन अब ये मिड कैप का हिस्सा बन चुका है तो काफ़ी ज़्यादा फ्रेश अच्छा इन्वेस्टमेंट आएगा। बहुत सारे लोग जो मिड कैप में निवेश करते हैं उनका इन्वेस्टमेंट ireda में आएगा। दूसरी तरफ देखें तो कंपनी ने क्वार्टर थ्री के लिए रिजल्ट की डेट का भी ऐलान कर दिया, 20 तारीख इसी महीने की रिजल्ट हमारे सामने होगा और रिजल्ट बेहतर होगा तो इसको कोई रोक नहीं पाएगा। पिछला क्वार्टर टू भी काफ़ी शानदार था, रिवेन्यू 416 करोड़ के आसपास था, जहाँ पे 14 परसेंट की ईयर बेसिस पे में वृद्धि देखने को मिली। नेट इनकम 284 करोड़ जहाँ पे 54 परसेंट की ईयर बेसिस पे में वृद्धि देखने को मिली और नेट प्रॉफिट मार्जिन 68 परसेंट रहा, जहाँ पे 35.43 परसेंट की ईयर बेसिस पे वृद्धि देखने को मिली। और बिजनेस देख सकते हो कि जो प्रॉफिट रिवेन्यू के आंकड़े काफ़ी उत्साहवर्धक है और ये लगातार बढ़ी रहे। अब आप रिवेन्यू देखें सितंबर 2022 में जहाँ पे 792 करोड़ के आसपास था, वो सितंबर 2023 में बढ़ के 1177 करोड़ तक पहुंच गया, यानी लगातार रिवेन्यू बढ़ाई है। प्रॉफिट की भी बात करें तो सितंबर 2022 में जहाँ पे 184 करोड़ के आसपास था, वो सितंबर 2023 में बढ़ के 285 करोड़ के आसपास पहुंच गया, यानी बिजनेस बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है। इसके अलावा इसका नेटवर्क भी बढ़ रहा है। 2018 में जहाँ पे 2413 करोड़ के आसपास था, वो 2021 में बढ़ के 996 करोड़ तक पहुंच गया है। तो कह सकते हैं कि बिजनेस बहुत तेज़ी से ग्रो कर रहा है और ये लगातार बढ़ने वाला बिजनेस है और इसमें कोई आपको कमी आती हुई दिखाई देगी। अब एक बार हम इसके पिवट लेवल को चेक कर लेते हैं तो यहाँ से अगर गिरावट होती है तो 105 का पहला सपोर्ट है, ये टूटा तो 100 तक स्टॉक जाएगा और 100 पे भी नहीं रुका तो फिर 96 तक जाने की संभावना है, यानी 100 से नीचे जाएगा तो कुछ बड़ी गिरावट हो सकती है। पॉजिटिव माहौल बना तो 114 का फर्स्ट रेजिस्टेंस है, इसको पार कर लिया तो स्टॉक 117 तक जाएगा और एक बार 117 को पार किया तो फिर 122 तक जाएगा, नहीं जो पुरानी इसकी हाई है उसको टच करेगा और फिर नई फ्रेश हाई के साथ आगे बढ़ेगा। और लग रहा है कि आने वाले समय ये बहुत जल्द, यानी अगर आप इसको साल भर के लिए भी होल्ड कर ले तो मुझे लग रहा है कि 200 को आराम से पार कर जाएगा। तो काफ़ी अच्छा मौका है, खरीदारी करें, आने वाले समय ireda आपको मालामाल कर देगा। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बारे ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.